हाई गाईज वेलकम तू माई चानल मेकिट इजी विद दीप्स तो आज के मेरे वीडियो में मैं लेकर आई हूँ कुछ यह नॉट सो डिय वाइवाई इसलिए क्योंकि इसमें मैंने कुछ पुरानी चीजों को रियूस किया है लेकिन इसमें मैंने कुछ भी एक्स्ट्रा डे रखने के लिए जो बहुत कम पहनने में आती है और इसका जो नीचे का कार्डबोर्ड है मैंने उसे रिमूव नहीं किया है क्योंकि वो इसको एक स्टेबिल्टी देगा और इस एक पाउच में इसली एक ड्रेस हमारी आ जाएगी और इसको हम ट्रैवल में भी यूस कर सकते क्योंकि ड्रेस के साथ अगर हमें असेसरी जूल्री कुछ भी रखना है तो वो हम साथ में रखके इसको ट्रैवल में लेके जा सकते हैं तो यह देखे है मैंने कम्पलीटली अपनी एक ड्रेस इसमें डाल दी और इसली इसमें आ जाएगा प्रॉपली इसकी जिब बंद हो जाती है तो हमारी जो ड्रेस है वो इसमें सेफ है इसी तरह मैंने कुछ दो पाउची ऐसे ही यूज किये थे तो यह देखिये तो बहुत अच्छे से इसमें मेरी दोनों ड्रेस आ गई है और सेकेंड जो मेरा नॉट्सो डिय है अगें वो इक प्लास्टिक पाउच है विद इसमें मैं अप मेरी किचन आपकें से रूर करके इसमें प्रॉपरली अरेंज कर दूंगी तो यह दिखे इसका जो जिप है वो बंद हो गया है और किचन आपकें इसमें प्रॉपरली सेक्योर नेक्स्ट मेरा 900 DIY है वो मैं यूज करूँगी है शैंपू बॉटल इसके स्टिकर्स मैंने रिमूव किये और इसको मैं यूज करूँगी रखने के लिए हमारा डिश्वाशिंग लिक्विड तो ये 500 ml पाउच पैक है और ये बॉटल की कपैस्टी इतनी है 500 ml तो ये एक पंप नेक्स्ट मेरा 900 DIY है ये प्लास्टिक बॉटल जस्ट मैंने इसको ऊपर से काटा और नीचे कुछ होल्स कर दिये और इसको मैं यूज करूँगी रखने के लिए गीले स्पून्स को तो हमारे घरों में जिसे जो हेल्प आती है वो बरतनों की बास्केट में चमच को कहीं भी मुश्किल होता है तो इस तरह से उनको सेपरेटली हम रख सकते हैं और बाद में हम उनको अरेंज कर सकते हैं तो नेक्स्ट मेरा लास्ट 900 DIY है ये फेविकॉल की एमटी बॉटल या फिर इस तरह का नौजल वाली बॉटल जो हैर कलर के पैक के साथ आती है तो इसका टॉप जो है थोड़ा सा मैंने ऊपर से काट दिया था और इसको हम यूज कर सकते हैं रंगोली बनाने के लिए इस तरह से इसमें कालस डाल कर हम यूज कर सकते हैं तो आपको मेरे ये 900 DIY कैसे लगे प्लीज मुझे कॉमेंट सेक्टन में लिके जरूर बताना और जरूर बताना कि आ आप और ऐसे कौन-कौन से 900 DIYs यूज करते हैं थैंक यू